समाजवादी पार्टी के नेता Swami Prasad Maurya का एक विवादित बयान आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि देश के बंटवारे के लिए जिन्ना जिम्मेदार नहीं है, हिंदू महासभा है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री Danish Azad Ansari जी है। मौर्य का बयान आया है, वो कह रहे हैं कि हिंदू महासभा ही बंटवारे के लिए जिम्मेदार है, जिन्ना की थोड़ी सी भी गलती नहीं है देश के बंटवारे में।
देखिए, समाजवादी पार्टी के नेता, इनका एकमात्र लक्ष्य है कि किस तरीके से समाज में भ्रम की स्थिति पैदा की जाए और उस भ्रम की स्थिति पैदा करके किस तरीके से अपनी राजनीतिक रोटियां सेकें, अपने निजी राजनीतिक स्वार्थ को, अपने निजी राजनीतिक एजेंडे को पूरा करें। आज हमारा देश विकास की तरफ आगे बढ़ रहा है, देश टेक्नोलॉजी की तरफ आगे बढ़ रहा है, शिक्षा की तरफ आगे बढ़ रहा है। उस समय ऐसे बयान देके निश्चित तौर पर समाजवादी पार्टी अपना असली चाल चरित्र और चेहरा समाज के सामने दिखा रही है। पूरा देश जिस बंटवारे के दर्द को हमने झेला है और हम सब जानते हैं कि उस बंटवारे के पीछे किन किन लोगों का हाथ है और उन लोगों का सपोर्ट करके निश्चित तौर पे समाजवादी पार्टी अपने राजनीतिक स्वार्थ को दिखाना चाहती है।
जिस तरह हम, हम, हम मध्य प्रदेश चुनाव की बात करें, जिस तरीके से दावा किया जा रहा था कि एनडीए का बड़ा विकल्प है इंडिया, जिस तरीके से वहां एक दूसरे के खिलाफ कैंडिडेट उतार रहे हैं, समाजवादी पार्टी ने दस वही कैंडिडेट उतारे जहां से कांग्रेस चुनाव फाइट कर रही है। क्या मान रहे जो आप लोग दावा करते थे कि शादी के पहले तलाक हो जाएगी, क्या उस दावों में दम दिखाई दे रहा है?
देखिए, यहाँ तो बात शादी तक पहुंची ही नहीं, यहाँ तो जो है रिंग सेरेमनी से पहले ही ये तलाक हो गया। आप देखिए कि इंडी अलायंस का जो गठबंधन है, जो विपक्ष के दलों ने अपना गठबंधन बनाया है, इसका ये हाल, ये हश्र होना ही है, क्योंकि इनका जो एजेंडा है, इनका जो मोटिव है, वो समाज की सेवा, भारत का उत्थान नहीं है, जनता की सेवा, जनता की तरक्की नहीं है। इनके अलायंस का एकमात्र एजेंडा है कि किस तरीके से अपने निजी राजनीतिक स्वार्थ को पूरा कर पाए, अपनी निजी राजनीतिक जमीन को बचा पाए और किस तरीके से सत्ता की कुर्सी हासिल कर पाए। और सत्ता की कुर्सी क्यों हासिल कर पाए? ताकि अपने निजी राजनीतिक स्वार्थ को पूरा करें। ना तो उनको समाज, देश, भारत के विकास से कहीं कोई मतलब नहीं। तो इस तरह की बातें आना स्वाभाविक है। अभी तो अभी अभी तो पांच राज्यों के चुनाव आए तभी ये इस तरह की बातें आने लगी। अब जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आएगा, इस गठ, इस गठबंधन में दरार, इसमें फूट आप सब अपने आप देख पाएंगे।
एक चर्चा है कि अखिलेश यादव अपनी रथ भेजे हैं तेलंगाना में केसीआर के लिए। केसीआर वहां इंडिया के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। केसीआर की मुख्य मुख्य अपोजिशन की जो पार्टी है वो कांग्रेस है। अखिलेश यादव दावा कर रहे हैं कि हम इंडिया गठबंधन में हैं, लेकिन वहां केसीआर की मदद कर रहे हैं, जैसी चर्चा है। मैंने पहले ही बताया कि जो जिस रथ से ये वोट मांग रहे थे 2022 की विधानसभा चुनाव में, वो बस तेलंगाना के लिए मूव कर गई है।
देखिए, वो समाजवादी पार्टी इसने हमेशा प्रदेश को गुमराह रखने का काम किया। जब 2012 से 17 तक जब सरकार थी उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की, तो कितने बुरा उत्तर प्रदेश का हाल समाजवादी पार्टी ने बनाया था। और इसी एजेंडे पे समाजवादी पार्टी लगातार काम कर रही है। समाजवादी पार्टी का अगला लक्ष्य कि किस तरीके से देश को भ्रमित किया जाए, लेकिन आज हमारा देश, हमारा समाज मोदी सरकार की नीति पर पूरा भरोसा करता है और इंडिया अलायंस का ये जो गठबंधन है ये कहीं से टिकने वाला नहीं।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री danish aazad ansari थे। उन्होंने कहा कि जिस तरीके के Swami Prasad Maurya का बयान आया है उस समय आया है जब इस बयान का कोई मतलब नहीं है। साथ ही उन्होंने इंडिया अलायंस पे कहा कि हम शादी की बात नहीं कर रहे, रिंग सेरेमनी से पहले ही इन लोगों के रिश्तों में तलाक हो गया है। सहयोगी शैलेंद्र पाठक के साथ रजनीश पांडे, Bharat Express, लखनऊ।